वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Online Exam Prepration पर, which is the part of study for civil services. दोस्तों, Online Exam Prepration पर सामान्य जागरूकता विषय के अंतर्गत विश्व के प्रमुख संगठन देख रहे हैं और इसमें आज आगे के संगठन देखेंगे। इसके पहले इसके कुछ पार्ट आ चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं। सामान्य जागरूकता विषय के नाम से प्लेलिस्ट बना दी गई है, तो वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं। आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। आज सबसे पहला संगठन देखेंगे यूनेस्को। यूनेस्को के बारे में जानेंगे। यूनेस्को संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन है। स्थापना इसकी 1945 यानी कि 1945 में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? पेरिस, फ्रांस में है। यूपी से याद रख सकते हैं, यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में है, फ्रांस के पेरिस में। यूनेस्को को 193 सदस्य हैं, इसके 193 मेंबर कंट्रीज़ हैं और 11 सहयोगी सदस्य हैं। इसके महानिदेशक कौन है? महानिदेशक इसके अभी एड्रे अजोले हैं और ये फ्रांस कंट्री से बिलोंग करते हैं। एड्रे, जो एड्रे अजोले हैं फ्रांस के, इनको यूनेस्को के महानिदेशक के पद पर फिर से चुना गया। इसके पहले भी ये रह चुके हैं और इनको एक बार फिर से चुना गया है इस पद के लिए। तो यहाँ पर हमने यूनेस्को के बारे में जाना, बहुत इंपॉर्टेंट संगठन है, 1945 याद रखें और पेरिस फ्रांस याद रखें। यूपी से याद रख सकते हैं, यूएनपी से याद रख सकते हैं, यूनेस्को और पेरिस, इस तरीके से। इसके बाद अगला संगठन है संयुक्त राष्ट्र बाल कोष। अगेन मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट ये संगठन है यूनिसेफ, और इसकी स्थापना और मुख्यालय सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। तो एक साल बाद यूनेस्को के 1946 में आया यूनिसेफ, संयुक्त राष्ट्र बाल कोष, और इसकी स्थापना दिसंबर 1946 में हुई थी। New York United state, US के न्यूयॉर्क में इसकी जो है इसका हेडक्वार्टर है, इसका मुख्यालय है, और इसके कार्यकारी निदेशक है कैथरीना रोजेल। कैथराइन जो रोजेल है वो इसके कार्यकारी निदेशक हो जाएंगे। और यूनिसेफ 190 से अधिक देशों में काम करता है। तो यहाँ पर हमने यूनिसेफ के बारे में जाना, यूनेस्को के बारे में जाना। इसके बाद अगला संगठन है ओपेक, और ओपेक पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन है। 1960 में इसकी स्थापना हुई बगदाद ईरान में। वियना ऑस्ट्रिया में इसका हेडक्वार्टर है। ये ऑस्ट्रिया है ना कि ऑस्ट्रेलिया, तो इसको ध्यान रखते हैं। ऑस्ट्रिया के वियना में इसके जो है मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है। इसके 5 संस्थापक सदस्य थे, उसमें ईरान था, इराक था, कुवैत था, सऊदी अरब था और वेनेजुएला था। ये सारी वही कंट्री हैं जो कि तेल निर्यातक कंट्रियां हैं जहाँ पर पेट्रोलियम पाया जाता है। तो ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरब और वेनेजुएला, ये इसके संस्थापक सदस्य रहे। इसके बाद इसमें वर्तमान में 13 कंट्रीज़ हैं, 13 सदस्य इसके हैं। ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरब और वेनेजुएला तो हैं। इसके बाद इसमें लीबिया शामिल हो गया, यूएई संयुक्त अरब अमीरात शामिल हुआ, अल्जीरिया, नाइजीरिया, इसके अलावा गैबोन, अंगोला और Equatorial Guinea, Congo, ये सब इसमें शामिल हुए। सबसे नया सदस्य कॉन्गो है, जो कि कॉन्गो गणराज्य, जो कि 2018 में इसमें जुड़ा था, 2018 में इसके साथ जुड़ा था। और ये जो संगठन है 1960 का, उन्नीस सौ साठ के बाद इसके जो महासचिव हैं वो है मोहम्मद सानुसी बरकिंडो।
इसका है।
1 जनवरी 2019 को कतर ने ओपेक की सदस्यता छोड़ दी थी। इसके पहले कतर भी इसका सदस्य रहा एक, एक जनवरी 2019 तक। तो यहाँ पर हमने जाना ओपेक के बारे में, यूनिसेफ के बारे में पढ़ा, यूनेस्को के बारे में पढ़ा, यूनेस्को, यूनिसेफ और ओपेक पढ़ा। यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी? यूनेस्को की 1945 में हुई, यूनिसेफ की 1946 में हुई और ये फिर 1960 में आया ओपेक। तो ये जाना। इसके बाद अगला संगठन है डब्ल्यू टी ओ और ये वर्ल्ड टूरिज्म वाला है, पर्यटन वाला संगठन है, ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, व्यापार संगठन अलग है। ये है विश्व पर्यटन संगठन और इसका मुख्यालय मैड्रिड स्पेन में है। 1 नवंबर 1975 1975 में इसकी स्थापना हुई। इसके महासचिव हैं जुराब पोलोलिकाश्विली, ये इसके महासचिव हो जाएंगे और इसमें सदस्य देश 160 हो जाएंगे। तो यहाँ पर ये देखा, इसके आगे देखेंगे आईएमएफ के बारे में। मोस्ट इंपॉर्टेंट संगठन है ये, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ। स्थापना हुई 1944 में, 27 दिसंबर 1945 से इसकी शुरुआत हुई। वॉशिंगटन डीसी यूएस में इसका मुख्यालय हो जाएगा। सदस्य देश इसमें 190 हैं। आईएमएफ से जुड़ा 190वां सदस्य अंडोरा है, अंडोरा की रियासत 190वां यानी कि अंतिम जो सदस्य है वो अंडोरा हो जाएगा। महानिदेशक इसकी क्रिस्टलिना जॉर्जीवा है जो कि बुल्गारिया से बिलोंग करती हैं। और अभी इसके मुख्य अर्थशास्त्री कौन है? इसके मुख्य अर्थशास्त्री हैं पियरे ओलिवियर गौरिचस, ये इसके मुख्य अर्थशास्त्री हो जाएंगे। इसके पहले भारत की भारतवंशी एक थी जो गीता गोपीनाथ, वो इसकी मुख्य कार्यकारी अधिकारी भी रही और अर्थशास्त्री भी रही। तो यहाँ पर यही लिखा हुआ है, भारत आईएमएफ का संस्थापक सदस्य रहा है। विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष को ब्रिटेन वुड्स ट्विंस के रूप में जाना जाता है। यहाँ पर ये चीज़ देखिए, और यहाँ पर गीता गोपीनाथ के बारे में ही बताया गया है कि भारतीय मूल की गीता गोपीनाथ की जगह फ्रांस में जन्मे कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय के बर्कले के अर्थशास्त्री पियरे ओलिवियर गौनिचस को अगला मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया गया है। गीता गोपीनाथ एक भारतीय अमेरिकी अर्थशास्त्री थी जिन्होंने 21 जनवरी 2022 से आईएमएफ के पहले उप प्रबंध निदेशक के रूप में कार्य किया और इसके बाद 2019 से 2020 तक ये आईएमएफ की मुख्य अर्थशास्त्री भी रही। तो ये चीज़ यहाँ पे देखिए। इसके बाद मौसम वाला संगठन है विश्व विज्ञान मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ। स्थापना 23 मार्च 1950 में हुई। 23 मार्च को विश्व मौसम दिवस भी मनाते हैं। मुख्यालय इसका जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। अध्यक्ष इसके कौन हैं? गेरहार्ड एड्रियन, और जो कि जर्मनी के हैं वो इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। विश्व मौसम विज्ञान संगठन एक सौ तिरानवे सदस्य राज्यों और क्षेत्रों की सदस्यता वाला एक अंतर सरकारी संगठन है। तो ये ये चीज़ देखी हमने। इसके बाद अगला संगठन देख रहे हैं। अगला संगठन है ऊर्जा एजेंसी आई ए ई ए।
अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा agency, international atomic energy agency 1957 में इसकी स्थापना हुई, उन्नीस में, और इसका मुख्यालय भी वियना ऑस्ट्रिया में है। कुल एक सौ पचहत्तर सदस्य हैं, 175 मेंबर कंट्रीज़ हैं। भारत भी इसका सदस्य है और सबसे नया सदस्य इसका टोंगा है। 2 मार्च 2022 को सदस्य बना टोंगा अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का। इसके महानिदेशक कौन है? राफेल मारियानो ग्रासी, जो कि अर्जेंटीना के हैं, वो इसके महानिदेशक हो जाएंगे। इसके बाद अगला संगठन है संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन, United Nation Industrial Development Organisation अगला संगठन है। उन्नीस सौ छियासठ, नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में इसकी स्थापना हुई नवंबर के महीने में, और ये वियना ऑस्ट्रिया इसका जो है मुख्यालय है, हेडक्वार्टर वियना ऑस्ट्रिया में है। तो अभी तक हमने तीन संगठन पढ़े जहाँ पर वियना में जिसका हेडक्वार्टर हो जाएगा। कौन कौन से हैं? एक तो हमने पढ़ा अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी, और एक ऑयल वाला पढ़ा, पेट्रोलियम वाला ओपेक का, वो भी वियना ऑस्ट्रिया में है, और एक ये है संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन, इसका मुख्यालय भी वियना ऑस्ट्रिया में है। इसकी मेंबर कंट्रीज 170 हैं और अभी वर्तमान में जो इसके महानिदेशक हैं वो हैं गर्ड मुलर, इसके महानिदेशक हो जाएंगे। अगला संगठन है एशियन डेवलपमेंट बैंक, 19 दिसंबर 1966 को स्थापना हुई। मनीला फिलीपींस में इसका मुख्यालय है। अड़सठ सदस्य देश हैं। सबसे नया वाला है न्यू, इसके अध्यक्ष जो हैं मसत्सुगु, इसके अध्यक्ष हो जाएंगे मसत्सुगु अशकावा, ये जापान से बिलोंग करते हैं, इसके अध्यक्ष हैं। भारत भी इसका सदस्य देश है। इसका हेडक्वार्टर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको याद रखना है, मनीला फिलीपींस में, मनीला में इसका हेडक्वार्टर हो जाएगा, फिलीपींस के अंदर है, तो उसको याद रखें एडीबी का, एशियन डेवलपमेंट बैंक। इसके बाद अगला संगठन है अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ आईटीयू, स्थापना हुई 17 मई 1865 को, जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। महासचिव इसके हैं होलिन झाओ, और इसमें जो मेंबर कंट्रीज़ हैं एक सौ तिरानवे, वन नाइन्टी थ्री सदस्य राज्य हैं और 900 से अधिक कंपनियों की सदस्यता ये लिए हुए हैं, 900 से अधिक कंपनियों की सदस्यता है इसके पास। तो यहाँ पर ही हमने प्रमुख संगठन देखे, इसके आगे कुछ और संगठन बाकी हैं जो कि अगली वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए आप सभी Online Exam Prepration के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें, दोस्तों के साथ शेयर करें। And thank you for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. दोस्तों अगर आप हमारे कोई पेड बैचेस या फिर कोई पेड पीडीएफ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं या फिर इन नंबर्स पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। Thank you so much.